हेलो एवरिवन प्लीज जॉइन कर लिजे जल्दी जल्दी से बहुत ही अच्छी रेसिपी लेके आई हूं आपके लिए जल्दी जल्दी से आप लोग जॉइन कर दीजे और वीडियो को शेयर कर दीजे जिससे और लोग भी जॉइन हो सकें प्लीज कमेंड करके बताइए और यो वीडियो के लिए हैं हेलो शालू जी आडियो वीडियो के लिए हैं प्लीज बताइए और इसको के लिए तो शेयर कर दीजे वीडियो को जिससे और लोग जो है जो इनो सकेस में हेलो मीता जी होके सब के लिए है तो हम स्टार्ट करते हैं वीडियो को की की हम दो रैसिपी जो है आज कवर करेंगे हैं हेलो प्रतिमा जी है जाइस प्लीज शेयर कर दीजिए वीडियो से वीडियो हेलो मान्या तो चलिए स्टार्ट करते हम फटा फट से रैसिपी और फिर बाते करते रहेंगे आपकी कोई यह भी क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछना मैं आपको बताऊंगी तो चलिए हम बनाना शुरू करते अपनी रैसिपी तो पहले मैं अपना इंट्रोडक्शन दे देती हूं हेलो फ्रेंड्स मैंजना बंसल बिलासपूर यूपी से आपका जो है स्वावत करती हूं अमूल के पेश पर तो आप लोग कहां कहां से देख रहे हैं मुझे कमेंट करके बताईए आज हम बना रहे हैं बजार का पनीर जो होते हैं अमूल पनीर ले सकते हैं आप या आपके नियरवाई जो भी मिलता हो फ्रेश पनीर लेना है क्योंकि उससे हम रस्मलाई बना रहे हैं और सबकी दिक्कत यही होती है कि काव मिलक नहीं मिलता है सबको तो रस्मलाई बनाने म विदो पॉर्फेक्ट रैस्पी अगर आप जैसे मैं बताऊंगी वैसे ट्राई करेंगे तो आपकी रैसिपी भी बिल्कुल पर्फेक्ट बनेगी बिल्कुल बजार जैसी जो है रस्मलाई बनाकर हम तयार करेंगे उसके जरूरी नहीं काव मिल्क चाहिए या काव का ही छेना चाहिए जो भी बजार में पनीर मिलता है हम उसका यूज कर सकते तो उसके साथ हम एक मलाई बनाएंगे और बिना के कुख करेंगे हम बनाएंगे उन्हें दडबिकाओ ने कहते हैं इंस्टेंट बनके तयार हो जाते और खाने में बहुत ही जादा टेस्टी लगते हैं तो गर्मी में अगर आपको किचन में काम नहीं करना है तब जटपट से ये बना सकते हैं तो चलिए बनाना शुरू करते हैं दोनों रेसिपी तो उसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए वो मैं आपको बताती जाओंगी वन ब और इसमें जो भी एक्स्ट्र मॉइस्ट्र हो वो जो है आप किसी पेपर टावल से उसे कर दीजिए तो ये देखे मैंने बिल्कुल इसे ड्राई कर रखा है तो इस तरीके का फ्रैश पनीर लेना है तो मैंने 200 ग्राउंड जो है ये पनीर लिया है अब इसे क्या करना है लेकिन आज मैं आपको एक और इंस्टेंट तरीका बताऊंगी जिससे कि आप फटाफट से जो है इसे कर सकते हैं ओडियो वीडियो के लिए है कोई दिक्कत तो नहीं है प्रीज बताईए तो ये देखिए इस तरीके से मैंने पनीर को लिया है और इसे हम एक mixer grinder में डाल देंगे आपा छाहे तो खास भी कर सकते हैं लेकिन mixer grinder में डालने से जो आपको टाइम लगेा वो है आपका बच जाएगा और महनत भी बच जाएगी तो आप इस तरीके से इसे mixer grinder में डाल दीजिए, आप कोई भी पनीर ले सकते हैं, इसमें कोई इश्यू नहीं है, बस वो थोड़ा सा dry होना चाहिए, moisture content जो है उसमें कम होना चाहिए, बस इस चीज का आप ध्यान रखें, अब मैंने ये डाल दिया है, अगर कहीं भी कोई disturbance आता है, तो आप मुझे बताईए, अब मैं इसे मिक्सी में ग्राइंड कर ले रही हूँ एक बार, तो थोड़ा सा शो राइड़ा आप लोग manage कर लीजिए, तो ये देखिए, इस तरीके से ये ग्राइंड हो गया है, आप हाथ से भी कर सकते हैं, तो ये देखिए, ये पनीर को जो है मैंने मिक्सर ग्राइंडर में ग्राइंड कर लिया है, थैंक्यू मानिया, और आप लोग try करते हैं, तो मुझे इंस्टा पे टैग कर सकते हैं, जिना बंसर के नाम से जो है मेरी पहाँ पे पेज है, तो उस पे भी आप मुझे follow कर सकते हैं, और facebook पे भी आप मुझे follow कर सकते हैं, और youtube पे मेरा channel है, इंजे नाज homemade के नाम से, पराद में ले सकते हैं, मेरा यह steel का platform है, तो मैं इस पे कर रही हूँ, बस इस तरीके से यह देखे, हाँ से अगर आप करेंगे तो इसमें बहुत time लएगा, या आप इस तरीके से कर सकते हैं इसे, और अब इसमें हमें दो चीजे डालनी है, मैं आपको बताती हूँ, तो जितना आपके moisture हो, आप उस हिसाब से जो है, उसमें डाल सकते हैं, तो मैं एक teaspoon जो है, इसमें मैदा डाल रही हूँ, और एक teaspoon ही मैं इसमें corn flour डाल रही हूँ, और फिर हम देखेंगे, कि हमारा dough परफेक्ट हुआ या नहीं, उस हिसाब से जो है हम manage करेंगे, अब एक तरब जो है हम में इसके लिए सुगा सिरफ बनाना है, तो इसके लिए मैं क्या करूँगी, पानी गरम करने के लिए रख दूँगी, तो हम पांच कप जो है, पानी लेंगे, आप कोई भी कटोरी मैनेज कर सकते हैं, कोई भी घर की कटोरी ले ल है, लेकिन सब लोग जो है डरते हैं कि रस्मलाई मार्किट जैसी बनेगी या नहीं, लेकिन आप इस ट्रिक से बनाएंगे, तो बहुत ही अच्छी जो है, आपकी रस्मलाई जो बनकर तयार होगी, तो ये देखिए पूरा डो जो है, एक साथ आ गया है, कहीं भी इस ट्रि आती हो, तो इस तरीके कि आप कोई भी कड़ाई ले लिजिए, कड़ाई भगोना कुछ भी जो भी आप लेंगे, बस वो जो है थोड़ा सा इस पेस उसमें ज्यादा होना चाहिए, जिससे कि हमारी जब रस्मलाई यां फूलेंगी, तो उने जो है थोड़ी सी जगा मिल जा पानी डालेंगे, और एक साइड में पैंड में हम थोड़ा सा पानी और रग देंगे, जिससे कि अगर हमारी इसमें रस्मलाई में पानी कम लगे, तो हम इसमें एड कर सके, अब इसमें एक कटोरी हम इसमें चीली डालेंगे, चीली हम इसमें ज्यादा पीनी डाल रहे हैं, क्योंकि हम रसमलाई बना रहे हैं जो वह उसका रस बनाएंगे उसमें भी शूगर अड़ करेंगे इसमें खाली हम छीनी इसलिए डाले हैं कि आप जब बाद में रसमलाई बनाएंगे उसके अंदर भी जो है थोड़ा मीठा चला जाए तो इसके लिए हम इसमें यह चीनी डा कर लेते हैं और एक पैन में थोड़ा सा पानी अलग से रख ज़े रही हूं जिससे कि अगर हमें साणी चंप लगेगा तो हम इसमें एड़ करते जाएंगे तो मैं दो से तीन कप पानी दूसरी गैस पर रख ज़े जाएंगे तब तक उन्हें शेट दे दे देते हैं हम रस्मल तो प्लीज आप बताईए आप लोग कहां कहां से देख रहे हैं कमेंट करते रहे हैं जिससे कि मुझे पता लगे कि आपको वीडियो आडियो के लियर है और आपको समझ में आ रही है रेसिपी देखिए इस तरीके से जो बन गया था अब इससे ही आप रस पूले बना सकते हैं ये इक जो है मल्टी पर्पस जो है डो हो गया है मारा तो अब इससे जो रस्मलाई हम बनाएंगे पहले हम एक छोटा सा जो है बॉल बना लेते हैं जो कि हम जब शुगर में डाल के हम उसे चेक करेंगे कि वो हमारा फैल तो नहीं रहा है अगर आपका फैल रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा कॉन फ्लोर और एड़ कर सकते हैं तो देखिए मैं एक छोटा सा बॉल बना रही है इसमें कोई भी आपका क्रैक नहीं होना चाहिए बस इस तरीके की एक बॉल बना लेंगे और फिर जैसे मार्केट में रसमलाई आती है उसी साफसे आप इसे इस तरीके से थोड़ा सा क्रैक फ्री जो है इस तरीके से बना लीजिए यह साइज जो है परफेक्ट है यह मिक्शर में जाकर डबल या ट्रिबल हो जाता है तो अभी मैंने एक जो बनाऊंगी तो आपको पता लग जाएगा यही है कमेंट नहीं करते हैं जबकि कमेंट और लाइक जो है फ्री है तो प्लीज कमेंट और लाइक कीजिए तो यह देखिए इस तरीके से हम सारी बना लेंगे इतने जो हमारा पानी है वो भी बॉयल हो जाएगा फ्रेंड बहुत ही अच्छी रेसिपी है तो आप लोग जरूर ट्राई करें इसे अपने घर में और मुझे जरूर बताएं तो यह देखिए आप लोग प्लीज अपने अपने शेहर का ही नाम बताईए कि आप लोग कहां कहां से देख रहे हैं और आपने इस तरीके से रेसिपी का भी ट्राई करी है तो इस तरीके से बस फ्लैड बनाते जाना है क्या हुआ वीडियो के लिए नहीं है हेलो प्रवेश जी प्लीज बताईए वीडियो के लिए नहीं है दिखनी रहा है अप लोगों को जो मैं बना रही हूँ थैंक्यू प्रतिमा जी तो यह देखिए इस तरीके से बस बनाते जाना है आपको छोटा साइस चाहिए तो आप छोटा भी बना सकते हैं तो ये देखिए इस तरीके से और ये देखिए 200 ग्राम मैंने पनीर लिया था उसमें मैं आपको दिखाती हूँ कितनी सारी जो है हमारी रस्मलाई बनके तयार हो जाएंगी तो आपके गैस आने वाले हैं तो आप इस तरीके से बना कर उने जो है सर्व कर सकते हैं और फिर आप उनसे पूछिए कि आप में काय से बनाया है तो बहुत बिल्कुल जज नहीं कर पाएंगे कि आपने इसे मार्केट से बनाया है मार्केट वाले पनीर से बनाए तो इस तरीके से आप भी बना सकते हैं अब आपकी सारी जो है दिक्कत दूर हो जाएगी कि हमारे पास जो है काओ मिल्क नहीं है क्योंकि जो लोग शेहरों में रहते हैं उनके लिए थोड़ी दिक्कत वाली बात होती है अरेंज करना सब कुछ तो इससे जो है आप लोग फटाफट से बना सकते हैं और जटपट से आप देखिएगा लाइब में कितनी जल्दी से ये दोनर रेसिपी बनके तयार हो जाएगी और कितनी सारी आपको दिख रहे हैं कितनी कम कौन्टिटी में जो है हमने पनीर लिया था 200 ग्राम और उससे क इतनी सारी हमारी रसमलाई बन जाएंगी बजार में जो है बहुत ही महंगी मिलती है थैंक्यू मानिया प्लीज शेयर कर दीजे और अपनी सिटी का नाम बताईए और आपने चैनल को सब्सक्राइब किया है मेरे ये भी बताईए तो प्लीज जो भी मेरे सब्सक्राइबर है वो एक बार जो है मेरे चैनल का जो है लिंक इसमें शेयर कर दीजे कमेंट बॉक्स में जिससे और लोग भी उस पर जोइन हो सकें तो आप लोग सपोर्ट कीजिए उस पर भी बहुत अच्छी अच्छी रेस्पीज हैं अंगूरी रसमलाई की मैंने रेसिपी डारी है तो आ सबसे जाएं नहीं जाओं था आप को 27223 16 18 18 जो हैं हमारी रस्मलाई बन कर तयार हुई है और दो छोटा़ साइस के हमारे च्छोटे-छोटटे से रस बुल्ले जो है इस तरीके से बन कर तयार हो गए है दिक सोभी आपको और जिसमें भी क्रैक हो तो वह हलका सा आप इस त फ्रेस्ट नहीं बूंद करनाना है। हमारा रशारी बनकर तयार हो गई है अब हम अब आपकी बाता है' ही उसे हम देख लेते हैं तो यह देखिए पानी बॉइल हो चुका है अब इसमें हमें जो छोटी वाली बॉल बनाई थी वह हम डाल के देख लेते हैं तरीके से और अगर आपकी शूगर में जहां है तो उसमें जो है थोड़ा सा दूर डाल कर उसे जो है मैंनेज कर सकते हैं तो यह देखिए बिल्कुल भी हमारी बॉल जो है फैर नहीं रही है और आप इसका ध्यान रखें कि यह जो है बॉइलिंग ऐसे आनी चाहिए जब भी आप अपनी एक भी बॉल डाले तभी और मैं इसमें दो इलाइची डाल रही हूं अगर आपको पसंद जो है उसमें बॉल आते रहना चाहिए तभी जो है आपकी परफेक्ट बनेगी है तो आपकी कोई भी क्वैरी है तो आप तूस सकते हैं और बिकुल गैस को हाई फ्लेम पर रखना है तो देखिए आपको दिख़़ा हुआ कि मेरे पानी में बॉल लगातार आ रहा है सेंटर कि आपको समझ आ रहे है सब कुछ जब भी बॉल जाए कम हो जाए पानी का तो दो मिनट वेट करिए जब बॉल होने लग जाए तभी जो है आप इसे डालिए अगर आपको रजगुले बनाने हैं तो आप इसी तरीके से बना सकते हैं बस उसमें जो है शुगर और वाटर की क्वांटिटी थोड़ी जादा होगी बस यह देखिए दिख रहा है आपको पास से दिखा देती हूं मैं थोड़ा तो यह देखिए मैंने सारी जो है डाल दी हैं बस दो मिनट इसे इस तरीके से उबरने देंगे और फिर हम इस पे ढखकन रख देंगे और यह जो मैं आपक आपको दिखाऊंगी है कि किस तरीके से फूल गई है आपको दिख रहा होगा सब उपर आ गई है और साइस भी इसका बड़ा होने लग गया है मैंने इसलिए ही आपको बोला है कि थोड़ा ब्रॉड जो है बड़तन लेना है आपको जिससे की इने स्पेस मिले फूल ने के तो बस इस टाइम पर आपको इसे बिल्कुल नहीं छेंड़ना है बस इस तरीके से आप ढखकन ढख दीजिए और इसे बॉइल होने दीजिए 12-15 मिनट तो चलिए इतने जो है हम इसका जो हमें रस बनाना है वो भी हम एक साइब में रख देते हैं तो यह हमने एक कड़ाई होता है अगर हम उसे वैसे भी पीते हैं तो तब भी जो है वह बहुत टेस्टी लगता है तो उसके लिए हमने एक कड़ाई लिया है अब इसमें हम दूट डालेंगे तो आप पहले से उबलावा दूट ले सकते हैं फुल फैट मिल्क ले सकते हैं तो मैंने अमूं का बिना रसमलाई के भी बहुत टेस्टी लगता है तो मैं जो है चार कटोरी जो है यह दूद ले रही हूं और आप इसमें शुगर जो है अपने हिसाफ से आड़ कर सकते हैं तो मैं पांच कर दे रही हूं तो यह देखें पांच कटोरी जो है इसमें दूद डाल दिया है आप अपने हिसाफ से कम जादा कर सकते हैं अगर आपको कम पसंद है शुगर तो आप कम डाल सकते हैं ज्यादा पसंद है तो ज्यादा जाल सकते हैं अब इसे मिक्स करेंगे अच्छी तरीके से अच्छी तरीके से इसे mix करना है और अब ये दोड़ा सा गरम हो जाएगा तब हम इसमें जो है एक काटोरी में हम अलग से ले लेंगे काटोरी में थोड़ा सा गरम दूद हम अलग ले लेंगे और उसमें थोड़े से धागे हम केसर के डालेंगे क्योंकि इसमें केसर का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है रस्मलाई में तो आप केसर नहीं है तो आप कलर भी यूज़ कर सकते और मेरा एक सीक्रिट इंग्रीडियन्ट है तो वो भी मैं बताऊंगी कि मैं इसमें क्या एड़ करती हूँ तो थोड़ा सा दूर मैं अलग से ले ले रही हूँ इसमें और इसमें हम थोड़े से केसर के धागे डाल देते हैं तो इसमें कलर भी आएगा और फ्लेवर भी तो आप लोगों के कमेंट आने बंद हो गए हैं बताइए किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है अब हम जो है यह दोनों चीज हमारी बन रही हैं मैं एक बार आपको रस्मलाई चेक करवा देती हूं कि आपको दिखाती हूं आगे का प्रॉसेस जो हमें पोहे बनाने हैं उसमें हमें क्या करना है कहीं भी कोई प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है और बाद में भी आप मुझे मैसेज करके इंस्टा पर या मैसेंजर पर पूछ सकते हैं अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप मैंने ये थोड़ा सा इलाइची का पॉडर लिया है ये भी हम डाल देंगे इसमें और इसे अच्छी तरीके से बस बॉइल होने देंगे अब मैं एक बार आपको रस्मलाई दिखा देती हूँ फिर हम आगे का जो है प्रॉसीजर करेंगे तो ये देखिए कितनी अच्छी तरीके से देखिए फूल गई है सारी रस्मलाई है दिख रहा है आपको कितना अच्छा जो है इसका साइज हो गया है अब इसमें मैं थोड़ा सा पानी जो हमने गरम करके रखा था वो थोड़ा सा पानी साइड से मैं और एड़ कर जिससे की से फूल नेकले जगा मिले इसलेही मैंने आपको बोला था कि गरम पानी डालना है इसका बॉलिंग जो है बिल्कुल भी बंद नहीं होना चाहिए तो यह देखिए इस तरीके से यह फूल गई है और मैं आपको अभी दिखाऊंगी इसका कि यह बनी कैसे बनेंगी तो यह देखिए हमारे जो छोटू-छोटू हमने डाले थे वह भी अच्छी तरीके से जेखिए फूल गए हैं दिखे रहा है आपको वह भी कितने वड़े साइस के हो गया और इसे अब हम ढग देंगे तो बारा से पंदरा मिनट का जो है हमें से टाइम लएगा अब जो हम गनाने तो आप डमद्रपे फूर्प में क्यों होता है बैसिकली इसमेर जो जाती और यार्ट वह आप लोगं को पता हीं कि यूंज नहीं करते हो अपनी डापी में क्योंकि मैं नहीं खाती हैं और आज मेरा फास्ट भी वोजी है तो यह जो है हम बिना प्याज के बनाएंगे मेरा वर्जन या वश्रत्य को इव navigate को इसतरीख से नहीं बनते हैं क्योंकि हम घ्रेम खोटी है तो अपने हिसाँ से अपनी ऐस बनाते हैं तो आप इस between in डाल सकते हैं लेकिन मैं आज यूज नहीं कर रही हूं प्यास तो मैं बिना प्यास के बता रहे हूं आपको अब इसको क्या करना है हमें एक बार जो है इस तरीके से चान लेना है कि जितनी घी इसमें छोटे वो गड़ होंगे वो निकल जाएं बस हमें उपर का मोटा-मोटा जो है पोहा चाहिए तो इस तरीके से चांग लेंगे तो ड़िखे जतना भी छोटा था वो निकल गया है अब एक बौह लेए कि अरे आगए जो है इस पोहे को हम नाल देंगे अब दूसरे बॉल में हम क्या करेंगे माँक कि इसमें जानाता हूने मृट अ तो बिना फास्ट के अगर आपको बिना फास्ट वाली बनानी है रस्मलाई तो आप इसमें कॉन फ्लोर और मैदा यूज मत कीजिए तब भी बहुत अच्छी बनती है अब इसमें हमें क्या करना है मैंने क्रंच के लिए इसमें गाजर ली है यह तो आप अपने हिसाब से मैने तो आप अपने हिसाब से मैने कर सकते हैं रैसीपी को जैसे भी आपको पसंद है और यह मेरे हरे धनिया और पॉधिने की चटनी है तो इसे भी मैं यूज कर रही हूँ इसमें बहुत अच्छा जो है इसका इसका पेस्ट आएगा इसमें रिफ्रेंशिंग का जो है टेस्ट आता है पॉधिने की चटनी का आपको पता हिए तो यह एक से दो चमच मैस में यह आड़ कर रही हूँ तो आप अपने टेस्ट के अपॉर्डिंग कोई भी चीज कम जादा कर सकते हैं अब इसमें हमें सॉल्ट आइड करना है तो चटनी म तो आप ऐसा सैलड भी इसे खा सकते हैं यह वैसे भी बहुत टेस्टी लगता है अब इसमें थोड़ा सा निम्बू का रस डालेंगे आप लोगों के कमेंट आने बंद हो गए हैं तो यह निम्बू का रस डालेंगे और थोड़ी सी हम इसमें डालेंगे शूगर क्यूकि हमने सब चीजे खट्टी घट्टी डाली हैं तो उसके टेस्ट को बैलेंस करने के लिए थोड़ी सी हम इसमें서 डालेंगे तो ये देखें इस तरीके से सब चीजे जो हमने अच्षी तरीके से इसमें bigs कर लिए अब थोड़ा सा मिख धनिया डालोंगी इस तरीके से और इतना refreshing ये बं के तयार हो गया अब इसमें पोहा जो हम डालेंगे इसमें basically जो है नारियल करता है इसके साथ और इसमें नारियल पड़ता है अब प्याज पड़ती है लेकिन वो दूनों कीज़े मैं यूज नहीं कर रही हूँ बस अब इसे पोहे को इस तरीके से इन सब चीजों के साथ मिक्स करके अब इसे 5 मिनिट के लिए हम ढखका रगतेंगे जो इसका जो वाटर निकलेगा जितन सब्सक्राइब करेंगे लेकिन थोड़ा सा तड़का लगाने से थोड़ा अच्छा लगता है खाने में तो अब यह देखिए अब मैं इसे ढखका रख दे रही हूँ या और फिर दो मिनट बात फिर हम इसे चलाएंगे तो आपको पता लएगा यह कित्ते सॉफ्ट हो गया अब इसे साइट कर दे रही हूँ एक साइट में रख दे रही हूँ जी जी मानने आप कर रहे हैं बराबर बात अब यह देखिए यह दूद इस तरीके से गरम हो गया है मैंने आपको बताया था मैं इसमें अपनी एक सीक्रेट चीज डालूँगी तो उसके लिए क्या करना है मैं थोड़ा सा दूद जो है और अलब निकाल ले रही हूँ थोड़ा सा हमने उसमें निकाला था थोड़ा सा मैं और अलब निकाल ले रही हूँ थोड़ा बड़ा व तो अब मैंने यह बाउल लिया है देखिए छोटा सा इसमें जो है मैंने थोड़ा सा दूद निकाल लिया है हाला के चमल अब जो मैंने बताया था आपको की मियात्मा जो इसमें सीक्रेट चीज डालती हूं वह क्या है जिससे कि मेरी जो रस्मलाई है बहुत ही टेस्टी लग तो बस इस तरीके से हम हाफ टीस्पूनी डालना है ज्यादा नहीं डालना है कि इसे दड़पे पूहे कहते हैं मान्या तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में एक बार जुरू ट्राइब करना जटपड से बन जाते अपने हिसाब से आप मैनेज कर सकते हो टेस्ट को ज कर सकते हो तो यह देखिए दूद हमारा बॉल होने लग गया है अब जो हमने यह कस्टड वाला मिक्षर बनाया है वह इसमें हम डाल देंगे और लगातार कंटीन्यू से चलाना है इससे जो है इसका कदर भी बदल जाएगा और टेस्ट भी एकदम से इनहेंस हो जाएगा औ और जब तक यह दूद उबलेगा तब तक जो है हमारा जो हमने कस्टर पॉलर डाला है वह भी मरा इसमें अच्छी तरीके से पक जाएगा तो बस पर दकाना पकाना है और साइड में जितनी भी इसमें मलाई आएगी उससे स्क्रेब करते जाना है दूद के साथी आपको मिक कि अधा रेती हूं कि रस्मलाई को वाटर में डाले हैं कि सुगर सिल्प में हमने डाला था कितने मिनट हो गया है कि अधा जाए तो चलिए हम चैक कर लेते हैं एक बार मैंने भी टाइम नहीं रहा था कि कितने मिनट हो आए तो यह देखिए साइज देखिया आप एक बार कि इतना बड़ा जो है इसका साइज हो गया दिखा आपको अब क्या करना है आपको चैक करने के लिए क्या करना है इसमें एक बाउल में आपको पानी लेना है रूम टेंपरेचर वाला मैं उधर ही साइट में रखते हूं फिर आपको दिखाते हूं एक में यहां पर रखके मैं आपको दिखाते हूं कि नई वीडियो शुरू हुए नहीं पूछ रही हूं मैं कि हमने इसमें जब रस्मलाई डाली थी अब यह नॉर्मल मैंने वाटर लिया है अब इसमें से हमें रस्मलाई निकालेंगे और इसमें जो हम इसे डालेंगे इस तरीके से तो यह देखें बिल्कुल नीचे सेंटर में जाके बैड़ गई है तो यह हमारी बिल्कुल परफेक्ट तयार है अगना गयास को बंद कर दूंगी और इसे जो है हम उसी में डाल देंगे सुगर सिरप में हमी से ठंडा होने देंगे बिल्कुल आपको बाहर नहीं निकालना है इसे अगर आपकी ऊपर तैरती है तो आप एक से दो मिनट और उसे छोड़ सकते हैं लेकिन यह हमारी परफेक्ट है कि यह नीचे जाके बैड़ गई है तो इसका मतलब हमारी रसमलाई बिल्कुल तयार है और अभी यह गरम है लेकिन मैं आपको एक बार दिखा देती हू यह चलिए इसी में रहने देती हूं आपको फिर इसकी शेप दिख्ण कर दूँ यह इसी तरीके से रहेगी और मैं इक पर साइज दिखा दूँ आपको कि कितना बड़ा हो गया है यह देखे साइज देखिए आप कितना बड़ा हो गया हमारी रसमलाई का और कोई कहेगा हम कोई हमने कोई छेना नहीं बना नाया कुछ नहीं बनाएं फटाफट से हमने कितनी जल्दी से बनाखे तयार कर आए दिख रहा है आपको अब यह हमारा जो है दूद्ध भी पकने लग गया है अब इसमें जो हमने केसर रखा था लग से वह हम मिश्में मिक्स कर देंगे जिससे की कलर भी आ जाए और फ्लेवर भी केसर का तो ये देखिए मैंने वो भी डाल दिया है बस एक से दो मिनट में हमारा ये दूद भी जो है बनकर तयार हो जाएगा तो आप इसमें जो है कलर भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपको यलो कलर डालने हैं मार्केट इस्टाइल बनानी है तो आप थोड़ा सा इसमें यलो कलर डाल सकते हैं जो हम केव वग्यारा में यूज़ करते हैं वो भी आप इसमें डाल सकते हैं बस एक से दो मिनट और पाताएंगे हम इसे आप लोगों के कमेंट आने बंद हो गए हैं प्लीज कमेंट करते रहे हैं और कुछ नहीं तो अपने सिटी का नाम बताईए ये रैसिपी आपको समझ आ रही है वो बताईए तो ये देखिए दूद हमारा तयार हो गया और मैं आपको पोहे की दिखा लेती हूँ कि वो किस तरीके से हुए है आप लोग ने बनाएं कभी दड़बे पोहे तो मुझे बताईए या रसमला इस तरीके से बनाई है तो प्लीज मुझे बताईए और वीडियो को प्लीज शियर कर दीजिए जिससे और लोग जॉइन हो जाएं और इस पेज़ कर ये वीडियो रहेगा अब ये देखिए ये कोहा तो हमारा सॉफ्ट हो गया अविसे एक बार और हम इस तरीके सर्क से कर देंगे जिससे कि ये और ठोड़ा सा-ष्थयरों के फूल भी रहा है आप कितना उपना अच्छा लग रहा है तो आप इस तरीके से जडब बना सकते हैं और बश्चों को दे सकते हैं तो वह भी जो है अराम से इस चीज को बना सकते हैं तो अब बस मैं इसे रख दे रही हूं और फिर हम इसमें तड़का भी लगाएंगे वह मैं दिखाऊंगी अब भी बनाना तुरंट कोई भी इसमें ऐसी चीज नहीं है जो कि आपको मार्केट से लानी है तो यह देखिए दूर भी हमारा जो है तैयार हो रहा है अब इसके लिए एक तड़का बना लेते हैं वह रस्मलाई में हटा देते हूं इधर आपको दिखाते हैं इस तरीके से यह हमारी रस्मलाई बनकर तैयार हुई है अब इसके लिए जो हूं तड़का बनाएंगे उसके लिए हमेरी प्रैंड करें तो मैंने यह पैन ले लिया है तड़के के लिए तड़का अप्शनल है आपको नहीं डालना है तो आप स्किप भी कर सकते हैं कि आप ऑईल घी कुछ भी ले सकते हैं मैं थोड़ा सा जो है अमूल का घी ले रही हूं क्यूंकि बच्चों के लिए हम बनाते हैं तो थोड़ा सा हेल्दी होना चाहिए ऑप्शन अब इसमें हम रारेंगे थोड़ी सी घी थोड़ी सी राइट और हमने अभी तक इसमें मिर अब बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसकिप कर सकते हैं तो तो थोड़ा सा घी को थोड़ा सा गरम होने देते हैं कि अब आप लोग भी ट्राइब कीजिएगा प्लीज अब बताईएगा कि किस तरीके से बनी हैं आपकी रेस्पिस तो यह देखिए अब घी हमारा गरम हो गया है अब इसमें जो हैं हम यह राई डाल दे रहे हैं और थोड़ी सी हम इसमें हींग डालेंगे हींग का टेस्ट बहुत अच्छा आता है और मैं इसमें हरी मिट चैट कर रही हूँ और आपके बाद प्रैश कड़ी करते हैं तो आप वो यूज़ कर सकते हैं तो यह दो है ट्राइए हैं तो मैं वो यूज़ कर लिए तो यह प्राइए कड़े पक्ते जो है मैं हमें यूज़ कर लिए हैं तो यह हमारा तड़का भी जो है बन कर तया रहे हैं अब हमें से अपने पूहे में डालेंगे तो इस तरीके से हम इसे पोहे में मिक्स कर लेंगे दिखर है को यह चलिए हम अधरी चलते हैं हमारा दूद जो है बनकर तयार है यह बिल्कुत तियारते दूद हमारा बन गया है रस्मलाई भी हमारी जो है बनकर तयार है और अब इसמे हम तड़के को जो है निस पर देरेते हैं तो रस्मलाई कैसे आपको भी में आपको दिखाते हमें बरी जो हमें अलब से निगली थी योगोई आ theo Dollar तरह कर दिया है और इस तरीके से हमारा टेस्टी टेस्टी जो है दड़पे बन करता यहार है और मैं आपको दिखा देती हूं यह विल्कुल सॉफ्ट हो गया है पोहा कहीं से भी क्रंची नहीं है इसमें नारियल का जो है वाटर भी डाल सकते हैं आप थोड़ा सा अब हम इसम हमारा पोड़ावन कर तयार हो गया मैं से एक साइड में रखती हूं और आपको जो है मैं रसमलाई दिखाती हूं यह देखिए जो हमने रखी थी बहुल में अब इसे आप इस तरीके से स्क्वीच करिए यह देखिए कैसी हो गई है और आप हम वाटर में डालेंगे तो यह थोड़ी देर में अपनी शेप फिर से번호 इसी तरीके से ले लेगी आपके सामने की तो आप देखते रहें यह मैं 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 मेंटेन कर लिये कर है तो आप जो हमारा दूद बन कर तयार हो गया है और हमारी रस्मलाई भी थोड़ी सी थंडी हो गई है तो अब ** बूद में वह अपनी रस्मलाई यह एड कर देंगे और गैस को हम बर्द कर देंगे अब इसे हमें 3-4 घंटे लगते हैं इसे बनाने में इस पे कलर चड़ने में और इसके अंदर दूद जो उने बनाया है उसे सोफ होने में तो मैंने जो है एक बैच आपके लिए पहले से बना के रखा है तो मैं आपको उसका रिजर्ट दिखाती हूं कि वो किस तरीके से बना है उसके बाद आपको इस पे ड्राइ फ्रूट्स ड आपको चाशनी वाला आपका पानी बचा है इसको आप किसी भी सुगर सिरप में इस्तवाल कर सकते किसी भी शर्मत वागयार में च्छान लीजे इसमें और सुगर एट कर लीजे तो यह जो है आपका वेस्ट कर लेजिए है यह एक दो दिन में जब भी आप बनाएं तो चोटा वला भी कितना हमारा बड़ा हो गया है तो यह देखिए मैंने सारे जो है इसमें डाल दीए यह रस्मलाई अपनी और इसे बस इसी तरीके से छोड़ देंगे और ल निकाल को उसलिए तरीके से वाइब में कोंच और गूख लीजैए लिए घ्लेंट करेंगे कोई कोशन है किसी का तो यह देख लीजिए हमारे दड़पे बो है मैंने इस तरीके से सर्वत रहे है और यह रस्मलाई का एक बैच जो है मैंने आपके लिए बना के रखा था यह देखिए इस तरीके से तो यह देखिए यह देखिए साइज इसका दिख रहे है आपको दूद में जाने के बाद इसका साइज और ज्यादा बड़ा हो जाता है तो आप भी इस तरीके से बना सकते हैं अपने हिसाफ से छोटा बड़ा जैसा साइज आपको पसंद है वैसे आप मैनेज कर सकते हैं तो यह देखिए हमारी जो है बनकर तयार है अब इसके ओपस में थोड़े से ड्राइ स्कूर्स आड़ कर देते हैं थोड़े से मैंने बदाम डाल दिया है और थोड़े से पिस्ता हम इस पे आड़ कर देते हैं और थोड़े से मेरे पास ड्राइ पैटल्स हैं रोज के वो भी मैं आड़ कर दे रही हूं जिससे की देखने में बिल्कुल मार्केट स्टाइव लगें आप फ्रेश पैटल्स भी यूज़ कर सकते हैं और फोड़ा से में सिल्वार गारत भी लगारे हैं इस तो बताईए कैसी लग रही है दोनों चीजें और मैं आपको टैक्श्चर भी दिखा रहेती हूं कहीं आपको लगे कि मैं आपको बना तो दी है और इसका टैक्श्चर अच्छा है या नहीं है कहीं अंदर से कैसी है तो वो भी मैं आपको दिखा रहेती हूं यह देखिए एक मैंने ली है और इसे कट करिए यह देखिए अंदर से इसका टैक्ट्चर विल्कुल कहीं कोई गांट नहीं है कई कुछ नहीं है अच्छी सी जो है इसमें जाली आई भी है दिख रहा है आपको यह देखे तो आप भी इस तरीके से बना सकते हैं और रस्मलाई की जो है लाइफ जादा नहीं होती है एक सो दो दिन में ही आपको कंजियूम करनी पड़ेगी तो थोड़ी थोड़ी फ्रेश फ्रेश बनाईए आप तो कोई इश्यू भी नहीं है कि हमें यह चीज चाहिए या वो चीज जब आपको बनानी हो पनीर लाईए बजार से और जटपट से बना लीजिए तो चलिए बत आप लोगों को रैसिपी कैसी लगी मुझे बताईएगा अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को फटाफट से शेयर कर दीजेगा और ऐसी वीडियो देखने के लिए अमूल के पेज को लाइक करिए और मेरे साथ भी जूड़िए आप मेरे यूट्यूब चैनल पे अंजन अगर नट्स आइस्क्रीम है तो आप घर पे कैसे बना सकते हैं उसे असानी से सारी टिप्स और ट्रिक्स उसके साथ है उसमें भी मैंने अमूल के प्रोड़क्ट यूज़ करें तो आप उसे भी जरूर देखेगा तो चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में 13 को मेरा नेक्स लाइब है तो आप वो भी जरूर देखेगा बच्चों के लिए बहुत ही अच्छी रैस्पी है जो बच्चों की फेवरेट है और घर में आप बिना मैदा के कैसे बना सकते हैं वो मैं आपको बताऊंगी तो चलिए तो चलिए अपना कीमती समय देने के लिए आप लोग ट्राई करिए और मेरे साथ जुड़ी और मुझे बताईए कि आपको कैसी लगी थैंक्यू मानिया बहुत-बहुत धन्यवाद सब का तो चलिए बाई-बाई और अमुल्की टीम का भी बहुत-बहुत धन्य जिन्होंने मुझे मौका दिया थैंक्यू